हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग Spoken English क्लास के तहत कुछ खास चीजें सीखेंगे। तो आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, कृपया इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। और दोस्तों आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, मेरा यूजर आईडी है ऑल राउंड नॉलेज। साथ ही दोस्तों आप लोग इम्तियाज सर ब्लॉग्स चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं वहां आप लोगों से बातें करता रहता हूं। दोस्तों हिंदी सेंटेंस में आना वर्ब बहुत ज्यादा यूज होता है अलग अलग सेंस में। तो आज सबसे पहले हम लोग सीखेंगे आना का अनुवाद। दोस्तों आना को जनरली इंग्लिश में कम कहते हैं, लेकिन और भी अलग अलग तरीके से यूज हो सकता है। जैसे दोस्तों मान लीजिए वह रोज मेरे पास आता है, तो यह सिंपल प्रेजेंट टेंस में यहां पर लिखेंगे he comes to me daily. He comes to me daily. अब दोस्तों मान लीजिए आपको बोलना हो उसे तैरना नहीं आता है, उसे तैरना नहीं आता है। तो दोस्तों यहां पर भी है आता है, लेकिन यहां पर तो कम यूज नहीं कर सकते। उसे तैरना नहीं आता है, इसका मतलब वह तैरने नहीं जानता है। दोस्तों इस तरह के सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है, सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद do not या डज not, इसके बाद नो, इसके बाद how to, फिर वर्ब। जैसे दोस्तों उसे तैरना नहीं आता है, ही ही के साथ डज यूज करेंगे, he does not know how to swim, he does not know how to swim. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो मुझे कार चलानी नहीं आती है, तो दोस्तों आप यहां पर लिखेंगे I don't know how to drive a car. I don't know how to drive a car. या दोस्तों मैं कार चलाना नहीं जानता हूं या मुझे कार चलानी नहीं आती है, एक ही बात है। मान लीजिए दोस्तों उसे चाय बनाना नहीं आता है, तो यहां पर लिखेंगे he does not know how to prepare tea. He does not know how to prepare tea. दोस्तों आप लोगों के लिए एक सेंटेंस है, उसे क्रिकेट खेलना नहीं आता है। इसे आप इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और दोस्तों आप लोग सभी इसके पहले वाले वीडियोज को जरूर देखेंगे और ख़ास तौर पर यूज ऑफ एडवर्ब्स और कंजंक्शंस के वीडियोज को जरूर देखेंगे। मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो, क्या तुम्हें कोई कहानी आती है? क्या तुम्हें कोई कहानी आती है? तो यह सिंपल प्रेजेंट टेंस में यहां पर लिखेंगे do you know any story. Do you know any story. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो मुझे यह बात समझ में नहीं आती, तो दोस्तों आप यहां पर लिखेंगे I don't understand this. I don't understand this. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो उसे मूर्छा आती है, यानी कि कभी कभी वह बेहोश हो जाता है, तो आप यहां पर लिखेंगे he gets fit. आप फिट्स भी लिख सकते हैं, he gets fits. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो उसे शाम में बुखार आती है, तो यहां पर लिखेंगे he gets fever in the evening. तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, आना के लिए हमेशा ही कम यूज नहीं होता है, यानी कि आपको सेंटेंस के सेंस के आधार पर अलग अलग वर्ब्स यूज करने होते हैं। जैसे यहाँ पर गेट यूज हुआ है, he gets fever in the evening. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो रात में तारे निकल आते हैं, तो दोस्तों आप यहां पर लिखेंगे stars come out at night. Stars come out at night. दोस्तों हम लोग अपने डेली लाइफ में जरूर बोलते हैं आपका आना जरूरी है, आपका आना जरूरी है। तो दोस्तों इसे सेंस के आधार पर लिखते हैं या बोलते हैं। तो यहां पर लिखेंगे your presence is essential. आपका आना जरूरी है यानी कि आपकी उपस्थिति जरूरी है। Your presence is essential. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो मुझे हंसी आ गई या फिर मैं हंसे बिना नहीं रह सका। तो दोस्तों इस तरीके के सेंटेंस को हम लिखते हैं इस प्रकार से, I could not help laughing. दोस्तों यहां पर could not use होता है और हेल्प वर्ब का यूज जरूर होता है। I could not help laughing. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो उसे क्रोध आ गया, तो दोस्तों यहां पर भी ये आ गया लेकिन कम यूज नहीं करेंगे। आप यहां पर गेट वर्ब का यूज कर सकते हैं, he got angry, यह सिंपल पास्ट टेंस में है। या फिर आप बिकेम का भी यूज कर सकते हैं, he became angry. या फिर आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, he lost his temper.
या फिर आप एक फ्रेज का भी यूज कर सकते हैं, he flew into a rage, he flew into a rage. तो दोस्तों फ्लाई इनटू अ रेज का मतलब होता है गुस्सा हो जाना। मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो अब मुझे सब कुछ आ गया, तो आप यहां पर लिख सकते हैं now I knew everything, now I knew everything. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो मुझे दया आ गई, और दोस्तों यह काफी इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, डेली लाइफ में बहुत ही ज्यादा यूज होता है। तो दोस्तों दया आना इसे इंग्लिश में फील पीटी भी कहा जाता है, फील पीटी। तो यह सिंपल पास्ट टेंस में वर्ब टू यूज करेंगे, फील से फेल्ट हो जाएगा, I felt PT. मान लीजिए उस पर, तो यहां पर फोर यूज करते हैं, for him, I felt pity for him. या फिर दोस्तों आप यहां पर लिख सकते हैं I was moved, यानी मेरा दिल सहम गया, I was moved. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो मेरे दोस्त समय पर काम आए, यानी कि मुसीबत में साथ दिया। तो दोस्तों इसके लिए एक स्पेशल फ्रेज का यूज करते हैं, stand in good stead. Stand in good stead का यूज करते हैं, यानी कि समय पर काम देना। तो यहां पर लिखेंगे my friend, stand से स्टूड बन जाएगा, my friend stood me in good stead, my friend stood me in good stead. दोस्तों मान लीजिए आपको बोलना हो ब्लेड किस काम में आता है, तो दोस्तों इस सेंस में हमेशा ही हम लोग सर्व वर्ब का यूज करते हैं। तो यहां पर लिखेंगे what purpose does a blade serve, what purpose does a blade serve. दोस्तों आपके लिए एक सेंटेंस है, चाकू किस काम में आता है। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे। मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो मुझे उसकी हालत पर रोना आता है, I feel pity for him. दया आना या फिर मुझे उसकी हालत पर रोना आता है, आप यहां पर फील पीटी का यूज कर सकते हैं। I feel pity for him. दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंपॉर्टेंट है, क्या तुम्हें नींद आ रही है? क्या तुम्हें नींद आ रही है? दोस्तों यह प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में है। यहां पर लिखेंगे are you feeling sleepy, या फिर दोस्तों आप ड्राउजी भी लिख सकते हैं, drowsy. Are you feeling sleepy, क्या तुम्हें नींद आ रही है? और दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंपॉर्टेंट है, मैं उसकी चालों में आ गया। तो दोस्तों इस सेंटेंस के लिए लिखेंगे I was taken in. यहां पर आप टेक इन का यूज कर सकते हैं पैसिव वॉइस में। I was taken in by his tricks, या फिर आप लिख सकते हैं I was caught, catch से कॉट बन गया, I was caught in his trap, यानी कि एक तरह से मैं उसके द्वारा बिछाए गए जाल में फंस गया। I was caught in his trap. इसी तरह दोस्तों स्वीकार करना का भी अलग अलग अंग्रेजी होता है। जैसे मान लीजिए दोस्तों मैं अपनी गलती स्वीकार करता हूं, तो दोस्तों आप यहां पर कन्फेस वर्ब का यूज कर सकते हैं। I confess my fault या फिर mistake. I confess my mistake. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो उसने स्वीकार किया कि उसने चोरी की थी, तो आप लिख सकते हैं he confessed that he had stolen या फिर committed theft. He confessed that he had stolen. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो मैं आपका निमंत्रण स्वीकार करता हूं, तो आप यहां पर लिखेंगे I accept your invitation. I accept your invitation. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो मैं आपकी चुनौती को स्वीकार करता हूं, तो आप लिखेंगे I accept your challenge. I accept your challenge. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो मैंने उसका निमंत्रण अस्वीकार कर दिया, तो दोस्तों आप यहां पर लिखेंगे I declined. तब दोस्तों आप लोगों को यहां पर डिक्लाइन वर्ब का यूज करना पड़ेगा। I declined his invitation. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो उसने मेरी मदद करने से इनकार कर दिया, तब आप यहां पर लिखेंगे he refused to help me. He refused to help me. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो चोर ने अपनी गलती अस्वीकार कर दी, तो दोस्तों जब आप किसी पर आरोप लगाते हैं और वह इनकार कर दे कि नहीं मैंने ऐसा नहीं किया है, तब आप डिनाई यूज करेंगे, डिनाई। तो यहां पर लिखेंगे the thief denied his fault, the thief denied his fault. मान लीजिए दोस्तों उसने मेरे प्रस्ताव को ठुकरा दिया, तो आप रिजेक्ट का भी यूज कर सकते हैं, रिफ्यूज्ड का भी यूज कर सकते हैं। He refused my proposal. Reject का मतलब हुआ एक तरह से हटा देना, दूर फेंक देना, अस्वीकार कर देना। जैसे आप लिख सकते हैं ही रिजेक्टेड my documents. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो मेरी छुट्टी स्वीकृत हो गई, तो यहां पर आप ग्रांट वर्ब का यूज कर सकते हैं, यानी कि माई लीव्स वॉज ग्रांटेड। यहां एक से अधिक है तो आप वर का यूज कर सकते हैं। और दोस्तों कभी कभी स्वीकार के अर्थ में एडमिट वर्ब का भी यूज करते हैं। जैसे आपको स्वीकार करना पड़ेगा कि ईश्वर सबसे ज्यादा ताकतवर है। You will have to admit the fact that God is powerful. You will have to admit the fact that God is powerful. उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का लेसन आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों इस तरह के वीडियोस बनाने में काफी मेहनत लगता है, तो आप लोग कुछ ना कुछ कमेंट जरूर करेंगे। और दोस्तों मैंने जो भी सवाल आप लोगों से पूछे हैं उसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे। साथ ही आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। और आप लोगों को एंड स्क्रीन के रूप में बहुत सारे इंपोर्टेंट वीडियोस नजर आ रहे होंगे, किसी एक पर क्लिक कीजिए और सभी वीडियोज को जरूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.